नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी पेड़ के बारे में बताऊंगा। दोस्तों यदि आप इस पेड़ के पत्तों का सेवन करेंगे या इस पेड़ का प्रयोग करेंगे तो दोस्तों आप डेढ़ सौ सालों तक बिल्कुल निरोगी जीवन जियोगे। दोस्तों कभी आपको बुढ़ापा नहीं आए, यानी बुढ़ापा क्या है आप भूल जाएंगे। बुढ़ापा तो आपके आसपास भी नहीं आएगा। आपके चेहरे पर हमेशा तेज बना रहेगा, आपके शरीर के अंदर सांड जैसी ताकत बनी रहेगी। दोस्तों कमजोरी क्या है, चाहे वो किसी भी प्रकार की कमजोरी हो, वो आपके आसपास नहीं आएगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं bargad ke ped की। दोस्तों आपने बरगद का पेड़ देखा ही होगा दोस्तों, लेकिन आप देखने पर उसको बिल्कुल साधारण माना होगा, लेकिन दोस्तों है वो बहुत अधिक चमत्कारी, चाहे धार्मिक तौर पर हो या आयुर्वेद के तौर पर। दोस्तों बरगद का पेड़ आपके लिए बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि बरगद के पेड़ के पास आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज है। दोस्तों सालों से ayurvedic दवा को बनाने के लिए bargad ke ped का उपयोग होता आया है। तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको सबसे पहले bargad ke ped के फायदों के बारे में, उसके बाद बताएंगे कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है, जिसको 99% लोग नहीं जानते। दांत और मसूड़ों के लिए दोस्तों बरगद के पेड़ के सभी भाग, जड़, तना, पत्तियां, फल और छाल का उपयोग औषधीय उपयोगों के लिए किया जाता है, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबायल गुण के कारण ये दांतों में सड़न और मसूड़ों में सूजन की समस्या में बहुत अधिक कारगर है। इसकी जड़ को चबाकर नरम करने के बाद मंजन की तरह इस्तेमाल करने से आपको कभी भी दांतों में कीड़े की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। प्रतिरोधक क्षमता, दोस्तों bargad ke ped के फायदे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए भी होते हैं। दोस्तों इसकी पत्तियों में कुछ ऐसे गुण होते हैं जैसे हेक्सेन, ब्यूटेनॉल, क्लोरोफॉर्म और पानी मौजूद होता है। ये सभी तत्व संयुक्त रूप से हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों इसकी पेड़ की पत्तियों का सेवन करने से आपके शरीर के अंदर रोगों से लड़ने की शक्ति आती है और सर्दी जुकाम जैसी समस्याएं या खांसी जैसी समस्याएं आपके आसपास भी नहीं आती। बवासीर रोग, बरगद के पेड़ से बवासीर जैसी बीमारी को भी दूर किया जा सकता है। दोस्तों बरगद के पेड़ से निकलने वाले दूध में रेजिन, एल्ब्यूमिन, सेरिन और शुगर और मोलिक एसिड जैसे तत्व पाए जाते हैं। ये तत्व संयुक्त रूप से दस्त, दस्त के साथ खून आना और बवासीर की समस्या में राहत पहुंचाने का काम करते हैं। इसलिए दोस्तों बरगद के दूध का प्रयोग करके आप बवासीर की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। डायबिटीज रोग के लिए, डायबिटीज की समस्या में भी bargad ke ped के फायदे बहुत अधिक चमत्कारी हैं। वजह यह है कि इस पेड़ की जड़ में हाइपोग्लाइसेमिक ब्लड शुगर को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। इसलिए डायबिटीज की समस्या से राहत पाने के लिए बरगद की पेड़ की जड़ का अर्क पीने की सलाह दी जाती है।
डिप्रेशन में सहायक। दोस्तों, यदि आपको डिप्रेशन की समस्या है तब भी बरगद का पेड़ आपके लिए इलाज लेकर आया है। बरगद के पूरे पेड़ में कुछ ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो मानसिक क्षमता को बढ़ाने के साथ साथ चिंता और तनाव को भी दूर करने में सक्षम है। यानी आप इसके किसी भी भाग का प्रयोग कर सकते हैं डिप्रेशन के इलाज के लिए। डायरिया के इलाज के लिए भी आप इसके किसी भी भाग का प्रयोग कर सकते हैं और अपनी समस्या का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप जोड़ों के दर्द की समस्या है आपको, तब आप इसकी पत्तियों का सेवन कर सकते हैं और अपने जोड़ों के दर्द या कैल्शियम की कमी का इलाज करते हैं, जिससे कि आपको कभी जोड़ों के दर्द की समस्या नहीं होती। यदि आपको यूरिन से रिलेटेड कोई समस्या है तब भी आप इस पेड़ के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं और अपनी यूरिन की समस्या का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप cholesterol को कंट्रोल में करना चाहते हैं, अपने शरीर में जो आपका बैड cholesterol बढ़ा हुआ है उसको सही करना चाहते हैं, अच्छे cholesterol की मात्रा को बढ़ाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप बरगद के पत्तों का सेवन कीजिए। दोस्तों, वैसे तो इसके फल, पत्तियों और छाल के साथ साथ बरगद के पत्ते, यानी आप चारों चीजों का, पांचों चीजों का प्रयोग कर सकते हैं। आप किसी भी एक चीज का प्रयोग करेंगे तो आपका cholesterol लेवल सही होगा, आपको heart blockage और heart attack का सामना नहीं करना पड़ेगा, आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। तो देखा दोस्तों कैसे बरगद का पेड़ आपके लिए एक चमत्कारी औषधि की तरह काम करता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों, आप बरगद के पेड़ की जड़, छाल और पत्तियों का लेप बनाकर त्वचा पर लगा सकते हैं, जिससे आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं पड़ती, आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाती है। दोस्तों, आप बरगद की जड़, छाल और पत्तियों का अर्क निकालकर इसे पीने से भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि आप उसमें एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें और उस पानी को गट-गट करके पी जाएं। दोस्तों, आप इसकी पत्तियों को सीधे भी सेवन कर सकते हैं, सीधे चबा चबा कर खा सकते हैं, यानी किसी भी तरीके से इसका प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बीमारियों से बचा दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।